नमस्कार दोस्तों, नव भारती परिवार में आपका स्वागत है। आज मैं आपको कक्षा ट्वल्थ की राजनिटी विज्ञान की पुस्तप की के जो टॉपिक्स है आपके उनको पढ़ा रही है। पिछले वीडियो में हमने मौलिक अदिकार और नेती रिदेशक तक्वों के बारे में पढ़ा था बच्चों। आइज अतना topic है बच्चो मौलीख कर्टबियों कि अगर हम बात करें तो मौलीख कर्टब्यों का उलेक भार्तिय संलिदान की भाग चार कैमें इसमें है भाग चार कैमे मौलिक कर्तव्यों का उलेग जो है बच्चो देखने को मिलता है और मौलिक कर्तव्य भाग चार के 51 A में देखने को मिलता है आप सबको ये भी बताओगा बच्चों, अनुचे विक्यावन, अनुचे विक्यावन अंतराष्टी शांती और सुरक्षा को बढ़ावा देनता है, सभी राष्टों के साथ सैयोग और सामनजश्य की भावना रखने के लिए प्रेवित करता है, सभी राष्टों में सम्मिदान के भाव चार कै और क्यान एक अनुचेद में देखने को मिलता है, और मोलिक करतव्यों की जो प्रेणा ली हमने वो ली बच्चों सोवियत संग से, सोवियत संग का नाम आप लोगोंने बच्चों सुना होगा, जिसको वर्तमान में हम रूस कहते हैं, साम्यवाद देशों का जो देश संगठन था, उसी का नाम था बच्चों सोवियत संग, और सोवियत संग 1901 में में सोवियत संग का विक्दन हो गया, और रूस एक अलग राष्ट्री बन गया था, अब बात आती है कि जो मोलिक करतव्यों हैं, जिनका उल्ले अनुचे वित्यामत हुई तो इनको जोड़ा कि हो गया, मोलिक करतव्यों नागरिकों के करतव्यों हैं बच्चों, क्योंकि अधिकारों के साथ साथ करतव्यों का होना बहुत ही आवश्यक है, अधिकारों के साथ करतव्यों जुड़े होते हैं, अधिकारों के साथ अगर करतव्यों जुड़े होते ह इसे लिए हमारे स्वाण सीन समीती की सिफारिश पर 42 सम्विदान संचोधन उआ और उसमें बच्चो मूल कर्तवयों को जोड आ गया आ हमारे भारती संविदान में थे बच्चो स्वर्ण सिंह समिती इस सिफारिश के आधार पर 42 संविदान संचोधन हुआ 1976 में और इस 42 स्वे संविदान संचोधन के तैर 10 मूल कर्तव्यों को चोड़ा गया कितने मूल कर्तव्यों को चोड़ा गया 10 मूल कर्तव्य भार्टी नागरी को पे लिए बनाए गए बच्चो और 83 सीवा संचोधन 83 सीवा संचोधन 2 हजा 2 में हुआ उसके तहर ग्यारवा मुलिक कर्तव्य जोडा गया तो 42 संविदान संचोधन के तहर हमारे भारतिय संविदान में मौलिक कर्तव्य थे 10 42 संचोधन में और 11 मौलिक कर्तव्य जोडा गया 86 संविदान संचोधन 2002 के तहर 11 मौलिक कर्तव्य वर्दमान में है और 42 समविदान संचोधन के तैट 10 मोलिक करतवयों को जोड़ा गया था स्वर्ण सिंग समीती की जो उसमें करतवयों की लिस्ट दी थी उसमें से कई करतवयों को इसमें शामिल नहीं किया था सरकार ने लेकिन फिर भी हमारे भारतिय समविदान निर्माता हुने 42 समविदान संचोधन के तैट भाग 4 कैके 51 की धारा में इस मोलिक करतवयों को समाहित कर लिया और इन मोलिक करतवयों की प्रेणा हमें सोवियत संग के संविदान में देखने को मिलती है वहां से हमने प्रेणा ली थी तो आज वर्तमान में 11 मोलिक करतवय है 42 में सम्विदान संचोधन के तैप 10 कर्टवे चोड़े गए जब की 83 सम्विदान संचोधन 2002 के तैप 11 मौलिक कर्टवे चोड़ा गया था और नागरी को कादाई को बना दिया गया था सिक्षा में अब बात ये आती है कि ये जो मॉलिक कर्तव्व्य हैं वो कौन कौन से हैं तो देखो बच्चों भारती संविधान के भाग चार के के अनुचे 51 ए में इन मोलिक कर्तव्यों का वर्लन निलता है और इसके अंतरगत 11 मोलिक कर्तव्य बताए गए हैं उसमें जो दस मोलिक कर्तव्य है ये जोड़े गए 42 संविधान संशोदन केता है और ये जो एक मोलिक कर्तव्य जोड़ा गय वो जोड़ा गया 86 सम्मिदान से शोदन दो हजार दो केकों अब बात आती है कि है क्या इन्हें तो देखो हमारे बारतिय सम्मिदान के भाग चार कहते अनुचे लिक्याम एक के कहने लिखा हुआ है कि आदर की भावना रखने है नागरीकों का करतब्बे है कि राष्ट के जो अधर की संस्ताइं है जैसे संसद भवन है आपका राष्ट ग्वज है राष्ट गान है इन सब का आदर करना नागरीकों का करतव्य माना जाएगा ये आपके अनुचे इक्याम एके कहने लिखे बात कही गई ए कि आपको राष्ट के आदर्षों संस्ताओं राष्ट ग्व कि ये बात नहीं गई है कि राजमीतिक आंदोलनों को प्रेलिक करने वाले उच्छ आदर्ष जो भी है जिनोंने राश्ट्रिय आंदोलन में प्रेल्णा इस्थूत रहे जैसे महत्मा गांदी, पंडिक जवार्डा उन्हें, राजिंद्र प्रसाथ, भीम राव अंबेग करसा जो भी हमारे उच्छ आदर्ष है, उनको अपने उच्छ आदर्षों में सजोए रखना है, उनसे हमेशा प्रेना लेते रहना है, और उनका हमेशा से सम्मान करना है ऐसा अमारे भारतिय संभिधान के मोलिक कर्टव्यों में ये बात कही रही है। अब बात आती है बच्चो अशून वैर रक्षा। इसका मतलब है बच्चो इराश्ट की एकता, अखन्ड़ता और उसकी संप्रभूता को अशून बनाए रखना और देश की प्रभूता की रक् देखो बच्चो हमारी प्रस्तावना भी कहती है राष्ट की एकता और अखंडता को बनाए रखने वाली बंदुता बढ़ाने के लिए क्रत संकल्प होते हैं वैसे ही हमारे मौलिक कर्टव्य भी कहते हैं कि देश की एकता और अखंडता को अशुन बनाए रखना और देश की प्रभूता की रक्षा करना हर नागरी का कर्टव्य होगा यह कहते हैं हमारे मौलिक कर्टव्य का दूसरा तीसरा होगा अब चौता कर्टव्य क्या है बच्चों राष्ट की सेवा कर्मा हर नागी का कर्टव्य है कि वो राष्ट की सेवा से प्रेरित होकर ही कार्य करें जो भी कार्य करें उसमें राष्ट सेवा का भाव होना चाहिए क्योंकि राष्ट सेवा का भाव उसका कर्टव्य मना जाएग तो राश्ट सेवा की भावना मौलिक कर्टव्यों के चौथे कर्टव्य की रूपने शम्मिल किया गया उसके बाद है निर्मान हमें हमारे राश्ट में हमारे देश के नाधिकों में समरस्ता का भाव पैदा करना है और सभी धर्म के लोगों के साथ भार्तत्म और बंदुत्म की भावना रखनी है ये बात हमारे भार्तत्म की भावना का निर्मान करना है और इस्तरियों के सम्मान के विरुद जो भी प्रथाएं हमारे समाज में विद्यमान है उन प्रथाओं का त्याग करना है जैसे बच्चों आप जानते हूं प्रदा प्रथा हमारे समाज में विद्यमान है तो नागरीकों का कर्तव्य है कि ऐसे प्रथाओं को नहीं माने और उनका त्याग करें जैसे आप जानते हूं दहेश प्रथा, प्रदा प्रथा, कन्या विवा, इसके अलावा भी समाज में कई कुरीतियां विद्यमान, सती प्रथा, भूर हत्या, ये कई ऐसी प्रथा हैं जो इस्त्रियों के सम्मान के विरुद है, इस्त्रियों को उचित अधिकार नहीं दिलाता है, ऐसी प्रथाओं का अंत कर दिया जाना चाहिए, ये कहता है आपका कौनसा पाच्वा कर्तव्वे, कि आपको समरस्ता और भारतत्व की भावना का विखास करना है, और इस्त्रियों के सम्मान के विरुद जो भी प्रथाएं हैं, उनका त्याग करना है, ये बात कहता है, नेक्ष्ट है बच्चो, परिरक्षन, परिरक्षन क्या कहता है, सामाजिक संस्कृती की गौरवशाली परंपरा, जो भी हमारी सामाजिक संस्कृती है, रितिरिवाज है, खानपान है, त्यामार है, पर्व है, जितने भी रितिरिवाज है, जो हम आचार विचार करते हैं, मात्र के प्रती हमेशा दया भाव होना चाहिए जो कुई हमारे आस्पार जितने भी जीव जन्तु है उन सब के प्रती हमारा दया भाव होना चाहिए और प्राक्रतिक वातावर्ण जो है उसको संबर्धन किये जाने का प्रियास किया जाना चाहिए वे वज़े पेड पोदों को नहीं काटना चाहिए जीव जन्तों को नहीं सताना चाहिए प्राक्रतिक वातावर्ण को बनाए रखना चाहिए प्रदूशन को बढ़ावा नहीं देना चाहिए ये सारी बाते बच्चों इसमें समाहित हो जाती है प्राक्रतिक वातावर्ण को बनाए रखना हर नागरी का कर्तव वे माना है हमारे संविधान निर्मान होने उसके बाद देखे हमारा संविधान के मौलिक कर्तव यह आगया आपका चटा यह आगया आपका सात्वा और यह आगया विकास विकास के लिए का है कि हर नागरिक में वैग्यानिक दर्ष्टिकोन का विकास करना है मानव वाद की भावना रखनी है ज्यान का दिन प्रतिजिन अर्चन करना है और उसमें सुधार करना हर नागरिक का कर्तव वे माना जाएगा वेग्यानिक द्रश्चिकोन को विक्सित करना है मानव वाद को विक्सित करना है और ग्यानार्जन ग्यान का अर्जन करते हुए उसमें सुधार करना है ये सब हमारे किसमें हैं मौलिक करतव्यों में समाहित है उसके बाद आता है बच्चो नववा करतव्य है क्या है सतत प्र प्रियास यह चटा हो गया एक दो तीन चार पांट छे सार आट नो दस उसके बाद कह रहा है आपका सतत व्यक्तिगत वैस सामुई गतिवीदियों का परी रक्षन करने का क्या होना चाहिए सार्वजिनिक समकत्ति को सुरक्षित नवा यह नवा है सुरक्षित यह दस्वा है और यह आट करहा है कि वैग्यानिक दरश्ची कोण मान वाद और क्या करना है उसके बाद आपका बच्चो नवा जो के रहा है वो क्या के रहा है सार्वजिनिक संकत्ति की सुरक्षा सार्वजनिक संपत्ति की सुरक्षा वै हिंसा को दूर कन्द हर नावरी का करतवे है कि जो भी हमारी सार्वजनिक संपत्ति है उसकी हमें क्या करना है रक्षा करना है और उसकी सुरक्षा करनी है ये आपका बच्चो नवा मौलिक करतवे है ठीक है दस्वा मौली करतवे बच्चो आउसर प्रदान करना व्यक्ति गत्वे सामुई गतिवीदियों का हर नागरी को आउसर प्रदान किया जाए ताकि व्यक्ति अपना सर्वांगरिन विकास कर सके बालब अपना सर्वांगरिन विकास कर सके ये आपका दस्वा मौली करतब्वे बच्चों यह जय है 11 मौली करतब्वे जो की 83 संभिदान संचोधन के तहर जोड़ा गया था वो कह रहा है कि 6-14 वर्ष तक के बालकों को 6-14 वर्ष तक के बालकों को निशुल और सिक्षा प्रदान करवाना हर माबाब का करतब्वे होगा कि हर बच्चे को सिक्षा उप्लब्द करवाए हर अभिभावक का यह करतब्वे होगा यह 11 मौलिक करतब्वे 86 संचोधन 2002 के तहत जोड़ा गया अवसर प्रदान करना 10 मौलिक करतब्वे है सतत प्रियास करना व्यक्ति गत्वे सामूई गतिविद्यों का विकास करने के लिए सतत प्रियास करना ताकि व्यक्ति का सर्वादूरिन विकास हो सके ये बच्चों 11 मौल कर्टवे आपके भारतिय संभीदान में दिये हुए हैं ये 11 जो मौलिक कर्टवे हैं ये मौल संभीदान में नहीं थे इनको 42 संभीदान संचोधन के तैट स्वर्ण सिंह समीती की सिफारिश पर जोड़ा गया था अब बात आती है कौन-कौन से एक बार और देख लीजिए पहला मौलिक कर्टवे हैं देश के आदर्षों, संस्ताओं, राष्ट द्वज और राष्ट गान का आदर करना दूसरा मौलिक कर्टवे हैं राजनितिक आंधोलन को प्रेवित करने वारे उच आदर्षों को सजोये रखना तीसरा मौलिक कर्टवे हैं देश की एकता, अखंडता और प्रभूता को अशुम बनाए रखना और उसकी रक्षा करना चोथा मौलिक कर्तवे है राष्ट की सेवा करना पाच्वा मौलिक कर्तवे है देश के नागरिकों के मद्दे समरस्ता और धर्तत्य की भावना का विकास करना और इस्त्रियों के सम्मान के व्रुद प्रताओं का परित्याव करना 6. सामाजिक संस्प्रति गौरव शाली परंप्रा का क्या करना? परिलक्षन करना हमारा धाइक हो है 2. दयाबाव प्राहिमात्र के प्रति दयाबाव रखनी है और प्रात्रतिक वातावरण की संबर्दन करने का हर नागे का कर्तव है ये है आपका साथवा मॉली कर्तबे है आपवा मॉली कर्तबे है विकास किसका करना है? रैद्याली द्रश्टीकोर, मानवार और ज्यानार्जर principio एवं सुधार बाद विकास करना है नवा मॉली कर्तबे है बच्चो सारवजनिक संपत्ति की इस रक्षा वे हिंसा को दूर करना ये आपका नवा मौली कर्टब्वे है दसवा है सतत प्रियास व्यक्तिगत वे सामुई गतिवीदियों का क्या करना है सतत प्रियास करना है ताकि बालत का सर्वांगिन विकास हो सके फिर है आपका 11 मौली कर्टब्वे जो 83 सम्मिदान संचोधन के तहर जोड़ा गया बच्चो और उसमें कहा गया था 6-14 वर्स्तक के बालकों को अभिभावत द्वारा सिक्षा उप्लब्द करवाना उनका मौली कर्टब्वे माना जाएगा इस प्रकार हमारे भार्टिये सम्मिदान में 11 मौली कर्टब्यों का उलेग गया है जो आपके कक्षा त्वल्द के स्लेबस में आता है तो ये 11 मौली कर्टब्वे मैंने आपको बताए सोवेशन के सम्मिदान से लिए भाग चार कैमें इसका उलेग है 51 ए अनुचेद्रम पर है हमने स्वन सिंह समीती की सिफारिश्मन मूल कर्तव्यों के तहब इनको जोडाता अब बात आती है कि कुछ सम्मिदान निर्माताओं ने या कुछ विद्वानों ने मौलिक कर्तव्यो की आलोचना की है तो उनके लिए आधार क्या था कि उन ने मौलिक कर्तव्यों की आलोचना इंब बच्चो तो पहला था कुछ कर्तव्यों को शामिल नहीं करना हमारे बातिये समीतान में स्वन सिंह सम्मिती की सिफारिश ने जो सिफारिश देती उसमें कुछ मौलिक कर्टव्यों को शामिल नहीं किया गया था तो इस आधार पर भी मौलिक कर्टव्यों की आलोचना की दे उसमें कहा गया कि मतदान को हर नागरी का कर्टव्य माना जाना चाहिए कि वो मतदान करे अनिवाले मतदान की व्यवस्ता का प्रावदान मौलिक कर्तव्यों में होना चाहिए था ये इन विद्वानों ने इस आधार पर आलोचना की और कहा परिवार नियोजन जनसंक्या का आकड़ा दिन प्रती दिन भारत में बढ़ता जा रहा है तो हर नागरी का कर्तव्य है कि परिवार नियोजन करें परिवार नियोजन के मात्यम से हम इस देश का अच्छे तरीके से सही तरीके से विकास कर सकते हैं तो परिवार नियोजन की बात भी मौलिक कर्तव्यों में होनी चाहिए थी इन विद्वानों ने इस आधार पर मौनी कर्टव्यों की आलोचना की फिर है आपका कर अधाय की कर को टैक्स बढ़ना हर नागरी का कर्टव्यों होना चाहिए करों की चोरी नहीं करना नागरी का कर्टव्यों होना चाहिए ऐसा इन विद्वानों ने कहा कि इन चीजों को भी कर्तबों में शामिल किया जाना चाहिए जा ये बात परी दूसरा कहा कि इसमें कुछ शब्द ऐसे हैं जो ऐसपष्ट है और ऐसमर्थी है जैसे वैद्यानी ग्रष्टिकोन है उच्च आदर्ष है कही शब्द ऐसे हैं जो समझ में नहीं आ रहे हैं नागरिकों की आम भर्षा में इसका वर्णन होना चाहिए था क्योंकि ये नागरिकों के कर्तबे हैं तो इसमर्थी है इस आदार पर भी मौली कर्तब्यों की आलोचना की जाती है फिर आता है दंड की व्यवस्तानी अगर इन मौलिक कर्तव्यों का पालन नहीं होता है तो हमारे बार्टी सम्विदान में किसी भी प्रकार के दंड की व्यवस्ता का प्रावधान सम्विदान में देखने को नहीं मिलता है तो इस आधार पर भी मौलिक कर्तव्यों की आलोचन की जाती है उसके बाद आता है अत्यदि आदर्श्वादी आपने देखा राश्त द्वज का सम्मान करो कुछ आदर्शों को सजोई रखो एकता अखंडता प्रभूता की लक्षा करो तो यह ज्यादा आदर्श्वादी है तो इसलिए भी मौलिक कर्तव्यों की आलोचना की ज मौलिक कर्तव्यों में कुछ शब्द ऐसे हैं जो एसपष्ट और एसमर्थी है दंड की रवस्ता नहीं है और अध्यदि आदर्श्वादी है इस आधार कर्क मौलिक कर्तव्यों की आलोचना की जाती है उसके बाद आता है महत्मि आप सब जानते हो हमारे देश में कई श्रियोदी जो भी गतिविदी करता है उसके लिए चेतावनी देता है कि बेश की एकता कर्णता की हमें रक्षा करनी चाहिए ये नागरिकों का कर्तव्य है इसलिए इंका महत्म है नागरिकों के लिए प्रेणा स्थूप नागरिकों को प्रेणा देता है कि हमें प्राणी मात्र के दया की द्रश्टिकोन रखना चाहिए सारजनी संपत्ती की सुरक्षा रखनी चाहिए इंसा नहीं करनी चाहिए एकता अकंडता हो प्रभुता की सुरक्षा करने के लिए प्रियासवत्त रहना चाहिए तो कई चीजें ऐसी है जो नागरिकों के लिए प्रे मौलिक कर्टव्यों को आधार बना करके विदी बना लेता है तो न्यायाले की साहिता भी करते हैं कौन मौलिक कर्टव्य उसके बाद आते हैं विदी द्वारा लागना मौलिक कर्टव्यों को हमारे न्यायले ने कई बार विदी बना करके कानून बनाने का कारिवी किया है सतत्विकास के सिब्दांत के आदार पर प्रभावी कि सरवोच्च नियाले ने कई बार सतत्विकास को ध्यान में रखते हुए इन मौलिक कर्तव्यों के से कुछ सत्वों को लेकर के विदी बना दिया है जैसे आ तो बच्चो आज हमने किसके बारे में पढ़ा मौलिक कर्तव्यों के बारे में पढ़ा मौलिक कर्तव्यों की आलोचना क्यों की जाती है इसके बारे में पढ़ा और मौलिक कर्तव्यों का क्या महत्व है इसके बारे में हमने इस चैप्टर में अध्यान दिया बच्चो आपन सब्सक्राइब करेंगे लाइक करेंगे शेयर करेंगे ताकि मैं राजनीती विज्ञान के खक्षाटवन के जितने भी टॉपिक्स है उन सब को आपको पढ़ा सकूं धन्यवाद